Dear students, फिर से आप से भी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में और यहाँ पे धर्मों के कई सिंबोल्स दिखाया गया है तो यहाँ पेस का बतलाने का अर्थ है कि हमारे देश में अनेक परकार के धर्म है, रिती रिवाज है तो यह हमारे देश की विविन्ताओं को दिखाता है, लेकिन विविन्ताओं के बावजूद भी हमारे देश में एकता बना हुआ है यह हमारे आंतरिक मन में अपने देश के परती एकता की भावना बना हुआ रहता है तो आए देखते हैं यह कौन सा चेप्टर है ये कलास 5 का SST बुक है और ये चप्टर है 12 और इस चप्टर का नाम है राष्टरिय एक्ता तो राष्टरिय एक्ता देश की एक्ता की बात कर रहा है यहाँ पे तो इसको हम लोग संचिप्त में पढ़ेंगे इस चप्टर को और फिर इसके question answer को solve करेंगे तो आईए इसको के जरवत है तो दचिन में सागर कहीं परकिली सरदी है तो कहीं अत्यदिक गर्मी इस तरह के हमारे देश में प्राकृतिक विविनता है प्रकृति ने हमारे देश को बनाया है उसमें उसमें इसे अनके विविताओं से भरा हुआ है उस Kristi लोग default को ये वण अलग अलग रिती रिवाज है उत्सव परप्राएं सब अलग अलग है लेकिन फिर भी वे जो है एक ही वातावरन में रहते हैं और एक दूसरे से मिल कर रहते हैं यह सब मिलकर एक सुन्दर बगीचे के समान दिखाई देते हैं जिसमें अनेक परकार के रंग भी रंगे फूल खिलते हैं और उनसे ही बगीचे की सोभा बढ़ती है हमारा देश को यहाँ पर एक बगीचे की तिरवत लाए गया है तो बगीचे में अगर एक तरह का ही फूल रहे तो वह उतना सुन्दर नहीं लगेगा अलग अलग तरह के अगर फूल रहेंगे तो ज्यादा सुन्दर लगेगा उसी तरह से हमारे देश में अलग अलग परकार के लोग रहते हैं अलग अलग धर्मों को मान्याताओं को मानने वाले लोग रहते हैं हमारे देश में अलग अलग दिखाई देने पर भी एक सांस्कृतिक समाजिक एकता की भावना विद्यमान है जो देश की एकता अखंडता पर संकट आने के समय परकट होती हुई दिखाई देती है और यह एकता जो है जब देश में कभी अत्यादिक संकट आता है देश संकट से घिर जाता है तब वह एकता जो है हमें दिखाई पढ़ने लगता है पिर यहां पे धर्म के बारे मतलाया गया है हमारे देश में कई परकार के धर्म है और सभी धर्म हमें एकी तरह की बाते सिखाते हैं संसार के सभी धर्म आपस में प्रेम भाव से रहना दुसरों को कस्ट ना पोहुचाना अच्छे गुनों का विकास अच्छा व्यवहार करना ही सिखाते हैं तो सभी धर्म का एक ही काम है एक ही चीज़ सिखाता है लेकिन फिर भी हम लोग अलग-अलग धर्मों को मानते हैं तो धर्म का अर्थ यही है दुसरों को कष्ट दिये बिना अपने कर्टेब का पालन करना तो मिखरूप से धर्म का मतलब यही है इसके बाद संस्किर्टी का यहाँ पर बतला जा रहा है यहाँ के रिति रिवाज परमप्राएं अलग-अलग दिखने पर भी उनमें एक संस्किर्टीक एकता दिखाई पड़ती है अलग-अलग ऐसा महसूस होता है अलग-अलग तो है लेकिन फिर भी संस्किर्टी एकता जो है वह एक ही है परचली तिरिती रिवाज परमप्राएं उसी भारतिय संस्किर्टी के अंग है तो ऐसे जो है एक कहा जाता है वसुधेव कुटुमकम इसका मतलब वता है कि सारा की बाते कर रहा है तो जो हम तेवहार मनाते हैं उसे ही उत्सव परव कहा जाता है तो यहां एक प्रकार के परव मनाया जाते हैं राष्ट्री अस्तर पर होली दिवाली दसहरा यह सब पूरे देश मनाया जाता है इसलिए यहां पर राष्ट्री अस्तर लिखा हुआ है इसके अब ये हमारे राष्ट्रिये तेवहार है, उसके बाद यहां मेले के बारे में बतलाय हुआ है, हमारे देश में छोटे बड़े अनेक मेले लगते हैं, मेले हमारे देश की समाजिक राष्ट्रिये एक तक के परकट रूप है, सभी धर्मों जातियों समपरदायों के लोग पर चार अस्थानों पर लगता है हरीद्वार, प्रियाग, जेन और नासिक में हर 12 वर्स के अंत्राल पर मतलब एक बार अगर लगा उसके बाद नेक्स्ट 12 वर्स बाद जो है वो फिर से वहाँ पर लगेगा लाखों लोग देश के कोने-कोने से अन्यक कस्ट साकर भी आते है और इसके अलावा और भी कुछ मेला जहां पे लगता है ज़्यादा भीड़ोता है नौचंदी, सौनपूर, देवाशरीप इस तरह के कई नाम दिये हुए हैं तो यहां पे भी लोग बड़ी संख्या में पहुंचते हैं तीरतस्थान हमारे देश में कई जगह हैं और वहाँ पे लोग जाते हैं और सुक सांती का अनुभव करते हैं जगत गुरु संकरा चारे द्वारा देश की चारो दिशाओं में बारा सो वर्ष पूरु अस्थापित चार धाम उत्तर में बद्रिनाथ, दचिन में रामेश्व के तीरतस्थानों, मंदिरों, मठों, दरगाहों में दूर-दूर से लोग वर्ष भर जाते रहते हैं इसके अलावे कई सारे तीरतस्थान हैं आमली सर, हरिद्वार, प्रियाग, बोधिया इस तरह के कई सारे नाम हैं और ये गंगा से लेकर उत्तर में गंगा से लेकर दच पिचर दिया हुआ है बद्रिनाथ, रामेश्वरम, द्वारकापूरी, जगरनाथपूरी इस तरह से और यहाँ पे एक सलोक दिया हुआ है गंगे चायोमने, चेव, गुदावरी, सरस्वती तो यहाँ पे दिया हुआ है गंगा देश की पवित्रतम नदी मानी गई है गंगा असनान का संपूर्ण देश में 20 समहत्व है देश के चारो कोनों से लोग प्रियाग संगम पर असनान करने आते हैं गंगा को हमारे देश की पवित्र नदी मानी जाती है हम गंगा नदी को गंगा मा कहकर संबोधित करते हैं इतिहासिक अस्थान में इतिहास की जानकारी हमे नागपूर, कई सारे नाम दियğin हैं इन जगहों में लोग घुमने के लिए जाया करते हैं और हमारे देश की जो इतिहास है उसके बारे में जानते हैं पर्यटन केंदर पर्यटन केंदर का मतलब होता है कि जहां पे टूरिस्ट लोग जाते हैं, पहुँचते हैं, अस्पेसले वो घुमने के लिए एक टार्गेट बना कर निकलते हैं और वहाँ पहुचते हैं, राष्ट्री एक्ता को मजबूत करने में परियतन के अंदरों का भी विसेस योगदान है, परियतन विभाग, यातराओं, सांस्क किर्तिक विरासत से परिचित कराता है, जिसमें से ऐसे कई अस्थान है, सारनात, कौसांबी, बोधगया, आदि ऐसे अस्थान है, जहां देश-विदेश के लोग आते हैं, इतिहास यहां महापुरूस, तो इतिहास से कई महापुरूस जुड़े हुए हैं, उसके बारे में पर दिया हुआ है, देश के गुरवसाली, अतित का एक इतिहास भी है, सोने की चिडियां और जगत गुरू कहलाने वाले इस देश की इतिहास के परति यहां के लोगों के मन में एक स्वाभिमान का भाव है, तो इसे हम लोग सोचते हैं, कि हम जिस देश में रहते हैं, वहा जो सभ्यताएं, संस्किर्ती उत्वन हुआ है, और कहीं नहीं हुआ, आज हिंदुस्तान सोने की चिडियां नहीं है, लेकिन किसी से कम भी नहीं है, बिदेशी आकरमनों के विरुद सभी लोगों ने मिलकर संगर्स किया, वे लोग जो आकरमन कारी के रूप में आये थे, व Baayzi के रिती रिवाज में घूल कर हिंदुस्तानी बन जाता हिं रह जाता है, तो वहीं चीजी यहां भी बतला गया है, बहुत सारे लोग आकरमन कारी लोग यहां पे आये, मुगल यहां पे आये थे और फिर वो गए कहीं नहीं, हिंदुस्तानी बनकर ही रह गये, मुगल सम ज reference यहां पर पहलर के ताग चिर्ट सीचिटरी स्लोग को भारतवस काते हैं, इस भारत की संतान हम सब भारतिय है, तोessions動画 कौने में लिए इसलिए लिए भारतिय हैं, यह भावना हमारे देश के प्रतेक नागरिक में है कि यह हमारा देश है यह हमारी मात्री भूमी है तबी तो लोग देश के कोने किसी भी कोने में आने वाले संकट या दुरगटना के समय दोड़ पड़ते हैं कई बार आप लोगों ने देखा होगा आप लोगों ने महसुस किया होगा जब कहीं भुकम पाजाता है तूनामी आजाता है तो पूरे देश भर से लोग चंदा इखटा करते हैं और उस जगह पे जहां पे लोगों को प्राकृतिक आपदा को जहलना पड़ रहा है उन लोग पढ़ने पर सारा देश एक हो जाता है हमारे सेनिक देश की रच्छा के लिए सीमाओं पर अत्यधिक कस्ट सहकर भी डटे रहते हैं तो सामाईन जनता उनकी सहायता कर उनका विश्वास बढ़ाती है इस देश की आंतरिक एकता ही है जो यह सब कायरे करती है यह एकता बहुत हैं देश की भूमी के परती यह मात्री भाव ही हम सब में भाईचार बढ़ाने में साहिक होता है तो हमारे देश में जो सेनिक डटे रहते हैं वो कितने कस्ट सहकर वहां पर डटे रहते हैं हम उसे समझ नहीं सकते हैं उसे महसूस नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो हमारे साथ त पुछ लोग अपने स्वार्थ के कारन कभीकभी इस एकता को समात करने का प्रयास करते रहते हैं। उनसे सावधान रहकर देश के सभी धर्मों, संपरतायों, जातियों, बोलियों, लोगों में आपसी प्रेम भायचारत आत्मियता का विकास करने का प्रियास करना चाहिए. कई बार ऐसा होता है, कुछ लोग गलत भावनाये रखते हैं, कुछ गलत चीजे ऐसा कुछ करते हैं, जो देश के परती हितकर नहीं होता है, तो ऐसे लोगों से हमें सावधान रहना चाहिए, और उए लोग अगर पकड में आये, तो हमें उन्हें पुलिस के हवाले, कानून के हवाले कर देना चाहिए. तो यहाँ पर यहाँ चप्टर समाप्त हो जाता है, और इसमें दिया हुआ है, इसके अलावा कोश्चन नमबर टू में फार्ट से छाट कर लिखिये, इस्थानों के नाम, तीन तीरत अस्थानों के नाम, तीन इतिहासिक अस्थान, तीन मेलों के नाम, तीन धामों के नाम, इस तरह से यहाँ पर नाम लिखने के लिए कहा गया है, इतिहासिक स्थान पर जाने पर क्या होता है इतिहास की जानकारी मिलती है। मतलब यहां पर कुछ सिर्फ नाम बतलाना है तो आए मैं आप लोगों को इसका अंसर बना के देता हूँ। किन-किन बातों से परकट होती है। हमारे देश में अलग-अलग दिखाई देने पर भी एक संस्कृतिक समाजिक एक्ता की भावना विद्यमान है। जो देश की एक्ता वा अखंडता पर संकट आने के समय परबल रूप में परकट होती है। संस्किर्ती एवं इतिहास से एक्ता कैसे अस्थापित हुई है। देश में परचलित इरिती रिवाज परंपराएं भारतिय संस्कृति के ही अंग हैं। भारतिय संस्कृति पूरे बिश्व को एक परिवार मानती है। देश के एतिहासिक अस्थान में जाकर लोग अपने इतिहास को जानते हैं और देश के परति उनका स्वाभिमान जागरित होता है उत्रम वाले स्लोक का भावार्थ लिखिए इस स्लोक का भावार्थ है समूद्र के उत्तर तथा हिमाले के दच्छिन में फैले भुभाग को भारत वर्ष काते हैं हम सब भारतिये भारतमा की संतान है राष्ट्रिये एक्ता को कैसे मजबूत किया जा सकता है राष्ट् प्रकार की एक्ता को परकट करने वाली बातें राश्ट्रिय एक्ता को और मजबूत करती है। तो यहां पर मैंने डारेट इसका अंसर दिया हुआ है। आप इसका क्वेश्चन बुक से देख सकते हैं। तो यहां पर यह चप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगो को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक ल किजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे तो आईए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।